हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका Techopedia के एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने ram की memory बढ़ा सकते हो। सबको पता है कि ram अगर ज़्यादा ना हो, ram थोड़ा कम हो आपके Laptop में और आप थोड़ा सा काम ज़्यादा कर रहे हो तो आपका Laptop हैंग कर सकता है, हैंगिंग इश्यूज आ सकते हैं। तो आज मैं वही आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप virtual ram बढ़ा सकते हो अपने हार्ड डिस्क की memory को यूज़ करके। आपको क्या करना है, विंडोज़ आर दबाना है। विंडोज़ आर दबाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल पैनल लिखना है आपको यहाँ पे, ठीक है, कंट्रोल पैनल लिख लो। और ये थोड़ा सा ऐसे मेरे को स्टाइलिश लगता है इसलिए इसलिए करता हूँ मैं, वरना आप यहाँ पे सर्च में भी कंट्रोल पैनल लिख के कर सकते थे। उसके बाद आपको जाना है सिस्टम सिक्योरिटी पे, ठीक है, सिस्टम सिक्योरिटी पे आप क्लिक कर लो। सिस्टम सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सिस्टम देखोगे, यहाँ पे आएगा view amount of RAM and processor speed, ठीक है। जब यहाँ पे आप खोलोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा इंस्टॉल्ड ram आपकी चार जी बी की है, जिसमें से three point seven nine G B आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो इतनी है आपके पास। अब हम यहाँ पे सर्च करेंगे एडवांस्ड सेटिंग, ठीक है, व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग हम टाइप करेंगे, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको आएगा परफॉर्मेंस, ठीक है। परफॉर्मेंस में आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें आएंगी। यहाँ पे virtual memory आप देख सकते हो। तो इस पे ही हमें सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद हम जाएंगे एडवांस्ड में। एडवांस्ड में जाने के बाद ये चीज़ हम देख सकते हैं, यहाँ पे हम चेंज का ऑप्शन आएगा, चेंज पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए automatically manage paging file size for all drives. इसको जैसे आप अनसेलेक्ट करोगे आप यहाँ पे सबको खुद से मैनेज कर सकते हो, सारी चीज़ें खुद चेंज कर सकते हो, ठीक है। कस्टम साइज़ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप खुद से भी डाल सकते हो कि आपको कितने ram की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें आपके हाथ में आ जाएंगी, आपके कंट्रोल में आ जाएंगी, तो ये करने में आपको आसानी होगी। और इस तरीके से आप अपने ram को खुद भी कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपके Laptop में एक्स्ट्रा ram नहीं दी गई है तो आप अपने ड्राइव से, मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव जो है आपकी, उससे आप memory को गेन कर सकते हो, उससे आप virtual ram ले सकते हो, उसकी memory से, उसके जीबी को यूज़ करके आप virtual ram ले सकते हो। तो I hope दोस्तों आप लोग को ये चीज़ समझ में आई होगी, सारा प्रोसेस क्लियर होगा, सारे स्टेप्स क्लियर होंगे। प्लीज़ अगर आपको समझ में ना आया हो तो एक बार फिर से देख लीजिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। चैनल पे पहली बार आए तो subscribe करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।